What is that exactly?
हे हेलो वन, मैं हूं आप सभी का Samjha Do Bhaiya एंड आई होप आप एकदम स्वस्थ होंगे और प्रॉफिट में भी होंगे। matic ने हमारे इस टारगेट को जो कि था एक सौ अट्ठाईस रुपए का, इसको फाइनली हिट कर दिया और यहां से इसको देख सकते हो आप रिजेक्शन मिल रही है। अभी इसको अच्छे से एक्सप्लेन मैं करूंगा। शिबा का जो टारगेट था वो भी हिट हो चुका है। So as you know your bro is pro, तो इस बात पर लाइक हो जाना चाहिए। अभी डिटेल से अभी स्ट्रेटेजी शेयर करूंगा कि शिबा में अभी हमें क्या करना चाहिए। बीटीसी की बात करें तो थोड़ा सा बीटीसी साइडवेज चल रहा है और डोमिनेंस में भी हमें थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल रही है, लेकिन अभी ओनली पैटर्न जिसके ऊपर मैं फोकस कर रहा हूं लॉन्ग टर्म के हिसाब से वो है हमारा ये कप एंड हैंडल पैटर्न, जिसके बारे में हम पिछले कई दिनों से बात करते हुए आ रहे हैं। यहाँ से कल भी मैंने आपको बताया था कि फिबोनाची भी अगर मैं ड्रॉ करूँ तो हमारा ये जो रेशियो होता है पॉइंट सिक्स वन एट, ये आ रहा है तकरीबन इस लेवल के पास में, ठीक है, जो कि है सत्तावन हज़ार पाँच सौ फिफ्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड, हम कह सकते हैं मोटा मोटा इसको फिफ्टी एट थाउजेंड, ठीक है। यहाँ पर एक अच्छा खासा हमें सपोर्ट मिल रहा है। अगर बीटीसी यहाँ से आता है तो सेकंड से थर्ड अटेम्प्ट में ये जो फॉलिंग वेज चैनल है इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिल सकता है। लेकिन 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 अभी जो बीटीसी के रास्ते में मेन काटा है या फिर मेन रेजिस्टेंस लेवल जो है वो है sixty one thousand nine hundred के अराउंड, या फिर हम कह सकते हैं सिक्स, सिक्सटी टू थाउजेंड के अराउंड। यहाँ पर ये चीज़ आप देख सकते हो कि अलग अलग एक्सचेंजों पे जो long and short position open हो रखी है, यहाँ पर मैक्सिमम लोगों ने शॉर्ट पोजीशन ओपन करके रखी है। फोर आर के में डेटा आपको बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बाइनेंस के देखें, बाइनेंस में भी 51% लोगों ने शॉर्ट पोजीशन ओपन करके रखी है, हॉबी पे भी 54। इसके अलावा मैक्सिमम एक्सचेंजों पे लगभग लगभग सिर्फ इसको छोड़ दो आप, ये कौन सा है बिटफिनेक्स, बिटफिनेक्स में 62% लोगों ने लॉन्ग पोजीशन ओपन करके रखी है। कहने का मेरा मतलब सीधा सा है कि ये जो लेवल है यहाँ पर एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस इसको मिल चुका है और 62 तक इसको एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिलेगा, जिसकी वजह से थोड़ी प्राइस डाउन जाने के चांसेस है। सेफ एंट्री लॉन्ग की देख रहे हो तो 57 होगी, 57 58 के अराउंड ये वाला लेवल काफ़ी सेफ जोन है मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। और अगर यहाँ से हमें इस फॉलिंग चैनल का ब्रेकआउट देखने को मिला, ठीक है, जैसा मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की हाइट ले लो, ये जो एरो मैंने बनाया है ना, यहाँ से यहाँ तक की हाइट को हम यहाँ पर लगाते हैं ब्रेकआउट पॉइंट पर, ठीक है। तो अगर हमें यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है तो हमारा जो टारगेट होगा अराउंड हम कह सकते हैं हंड्रेड के। इसीलिए सब बातें कर रहे हैं कि भैया बीटीसी की प्राइस एक लाख डॉलर को हिट कर सकती है। वो क्यों कर सकती है, रीजन मैंने आपको बता दिया कि अगर ये पैटर्न वैलिड होगा तो हमें प्राइस हंड्रेड के के अराउंड देखने को मिल सकती है। अगर इतना भी नहीं गई ना, अगर हम यहाँ से ले, ठीक है, यहाँ से थोड़ा सा और ले ले, ठीक है, इस वाले लेवल से अगर हम ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, ठीक है, तो भी अराउंड हम 80 के तक तो इजीली पहुंच सकते हैं इस साल। 80 के तक बीटीसी हमें देखने को मिल सकता है। एक अच्छी बात है कि बीटीसी की डोमिनेंस में एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से अल्ट्स में एक हमें अच्छा खासा मूव देखने को मिला है, ठीक है। और अगर हम matic की बात करें तो matic जैसा मैंने आपको कल बताया था, एक न्यूज़ अपडेट भी आपके साथ शेयर करी थी और बैकग्राउंड में थोड़ी सी नॉइस वगैरह आ जाए तो प्लीज़ इसको इग्नोर कर देना, पास में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, ठीक है। तो कल साइडवेज कंडीशन के बारे में मैंने आपको बताया था, टारगेट भी हमारा एक सौ अट्ठाईस रुपये का हिट हो चुका है। अगर आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना चाहते तो कर सकते थे। एक चीज़ मैं आपके साथ देखो यार, परफेक्टली हमारा ये टारगेट हिट हुआ है और यहाँ से इसको एक रिजेक्शन मिली है। अभी क्या करना चाहिए, जो लोग शॉर्ट टर्म के हिसाब से आए थे वो थोड़ा होल्ड कर सकते हैं, बिकॉज आगे के जो हमारे टारगेट है वो है 171 का, देन हमारा 197 से 220 तक बीटीसी हमें ईजिली, सॉरी matic हमें ईजिली देखने को मिल सकता है। तो अच्छा खासा ये आपको प्रॉफिट देके जाएगा इस अल्ट सेशन में, तो इसको आप होल्ड कर सकते हो। और प्रॉफिट बुकिंग के बारे में मैंने जैसा जैसा आपको बताया कि एक सौ अट्ठाईस रुपये के तकरीबन हमारा लेवल था जो कि हिट हो चुका है। शिबा की बात करें तो शिबा के बारे में जैसा मैंने आपको बताया था कि मेरे बाइंग जोन ये वाला था, ठीक है, और यहाँ से मुझे अब तक लगभग लगभग मैं कहूँ तो 50% से ज़्यादा का प्रॉफिट मिल चुका है। अभी मैं इसको थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करूंगा। देखो क्या होता है कि काफ़ी लोग बोलते हैं कि भैया अभी और ऊपर जाएगा, अगर ये और ऊपर भी चल जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा 10-20% का कम प्रॉफिट मिलेगा मुझे, लेकिन मेरा एक एग्जिट पॉइंट मुझे पता था, तो वो चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि कभी भी थोड़े से और लालच के चक्कर में ना आकर अपने एग्जिट पॉइंट के साथ या एग्जिट प्लान के साथ छेड़छाड़ मत करो, ठीक है। तो ये वाला मेरा एग्जिट प्लान था। एटलीस्ट मैंने आपको यही कहा था कि इस वाले लेवल से इस वाले लेवल तक मेरा एक शॉर्ट का प्लान होगा, तो मैं अभी इसको करने जा रहा हूँ। ऊपर भी चल जाए तो मुझे कोई दुख नहीं होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ से जो मैं री एंट्री लूंगा वो इस वाले लेवल की कंफर्मेशन के बाद दूंगा, बिकॉज ये जो है फिबोनाची का गोल्डन लेवल है और यहाँ से काफ़ी अच्छा मूव आने की एक्सपेक्टेशन है। और काफ़ी लोग बोल रहे थे कि भैया आप तो पहले इसके बारे में नेगेटिव बोलते थे मई में या जून में, देखो तब ये कुछ अलग था। अगर किसी कोइन में कुछ मुझे देखने को नहीं मिलेगा तब मैं सच्चाई तो आपके साथ शेयर करूंगा। अभी इस पे काम हो रहा है, काफ़ी लोग इसमें अच्छा खासा योगदान दे रहे, कम्युनिटी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो चुकी है, तो उसी हिसाब से हम अपना प्लान बनाते हैं, ठीक है। तो ये हो गई। अभी थोड़ा सा और ऊपर जा रहा है तो थोड़ा बहुत अभी जैसे ही वीडियो खत्म होगा मैं अपनी प्रॉफिट बुक करूंगा, ठीक है, अभी तक करा नहीं है। तो ये हो गई Shiba inu के बारे में बात। Shiba inu एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट और देने वाला है बिकॉज अल्ट सेशन में ये काफ़ी और फटेगा। इस चीज़ का आपको स्पेशली ध्यान रखना है, इस मार्केट में हम पैसा कमाना है, ना कि किसी आर्मी का मेंबर बनने या फिर किसी से भी दिल लगाने, दुश्मनी करने, ऐसा नहीं। अगर कोई भी कोइन आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट दे रहा है या फिर आपको पता है कि देगा, तो आपकी स्ट्रेटेजी आपको पता होनी चाहिए। मेरी स्ट्रेटेजी मैंने आपके साथ शेयर करी थी और वो स्ट्रेटेजी काफ़ी अच्छी सक्सेसफुल रही और 61% का हमने एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया, ठीक है। तो अगर आपको कोई सा भी कोइन, वो चाहे मीम कोइन हो या फिर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कोइन हो, अगर आपको पता है आपकी स्ट्रेटेजी पर आपको बिलीव है तो आपको डेफिनेटली वो प्रॉफिट देके जाएगा। तो Shiba inu ने एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है और Shiba inu के बारे में ये अपडेट हो गई। नेक्स्ट जो भी एंट्री और एग्जिट पॉइंट होंगे वो यहाँ पर आपको मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। और अभी तक आपने मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दो लिंक देखने को मिलेंगे। कोई सा भी लिंक, कोई सा भी लिंक काम करे क्लिक करना है, इसको ज्वाइन कर लेना है। अगर वो लिंक आपके सिस्टम में, मोबाइल में काम ना कर रहे हो, डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाना और सर्च करना आई एम Samjha Do Bhaiya. यूजर नेम का जरूर से ध्यान रखना। यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम सारी अर्जेंट अपडेट्स वगैरह, ट्वीट वगैरह, या कब किस कोइन को बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए, फ्री ऑफ कॉस्ट फ्यूचर्स की कॉल। मेन जो कोइन है हमारा नेक्स्ट वो है वीचेन वीचेन के बारे में काफ़ी लोग सुनना चाहते हैं, काफ़ी लोगों ने इसमें एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करके रखा है। देखो वीचेन का जो मेननेट है 2.0 या फिर प्रूफ ऑफ वर्क अथॉरिटी 2.0, इसका जो मेननेट है वो अपग्रेड होने की डेट है एंड ऑफ अक्टूबर। तो अक्टूबर में इसकी काफ़ी एक अच्छी हमें प्राइस देखने को मिल सकती है एंड ऑफ अक्टूबर तक। ये तो हो गई ट्वीट वगैरह के बेस पर बात। अगर हम टीए के बेस पर भी बात करें, आपको याद हो हमने डिस्कस करा था, इस ट्रेंड लाइन का अगर हमें कंफर्मेशन मिलेगा देन हमारे जो टारगेट्स होंगे वो होंगे एक तो पॉइंट फिफ्टीन का, देन पॉइंट नाइनटीन का। अच्छा ये भी चेक करना, चार्ट वगैरह मैंने चेंज तो नहीं कर दिया ना कुछ लेवल वगैरह <laughs> सिर्फ लेवल वगैरह, ये जो लेवल्स है ना इसके कलर चेंज करे, बाकी सेम चार्ट है। ट्रेंड लाइन का कंफर्मेशन हमें मिला और मेरा जो टारगेट है अभी है पॉइंट फिफ्टीन का, तो इस चीज़ का ज़रूर से आप ध्यान रखना। दोस्तों आप में से काफ़ी लोग मुझसे अक्सर यही क्वेश्चन पूछते रहते हैं, कमेंट आते हैं, लोग डीएम करते हैं कि भैया लॉन्ग टर्म के हिसाब से कोइन बताइए, मुझे दो ढाई साल तीन साल के हिसाब से उसको होल्ड करना है, मुझे अपनी शादी में, दीदी की शादी में, या फिर लिटरली ऐसे मुझे डीएम आते हैं, ठीक है, कि मुझे गाड़ी खरीदनी है उस प्रॉफिट से, तो ऐसे मुझे कोइन बताइए, ठीक है। अब देखो लॉन्ग टर्म के हिसाब से या फिर अच्छे सेफ या फिर अच्छा प्रॉफिट देने वाले अगर आपको कोइन सेलेक्ट करने हैं तो वो चीज़ आप खुद भी कर सकते हो। कैसे? पहले चीज़ तो चेक करनी है कि जिस भी आप कोइन को सेलेक्ट कर रहे हो लॉन्ग टर्म के हिसाब से, उसकी सप्लाई जितनी कम होगी उसकी उतनी ही डिमांड बढ़ेगी। ये तो बेसिक सा रूल है जो कि आप सभी को पता है। दूसरी चीज ये देखो कि जो इंस्टीट्यूशनल investors है वो अभी किन कोइंस को सेलेक्ट कर रहे हैं या फिर उनके पोर्टफोलियो में कौन से कोइंस है। ऐसे जैसे मान लो सोल हो गया या फिर ऐसे बहुत से कॉइन हैं जो कि अभी इंस्टीट्यूशनल investors अपने पोर्टफोलियो में उनको ऐड कर रहे हैं, उनको देखो अलग-अलग आपको टूल्स मिल जाएंगे, मसारी वगैरह हो गए, ठीक है। तो ऐसे टूल्स की यूज करके आप देखो कि इंस्टीट्यूशनल investors के पोर्टफोलियो में कौन से कॉइन है। तीसरी चीज ये भी चेक करो कि अभी जो वो कॉइन है उसकी मार्केट कैप कितनी है। जितनी कम मार्केट कैप होगी और वो अगर प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोजेक्ट होगा तो डेफिनेटली चांसेस है उसके ज़्यादा प्रॉफिट देने के, बिकॉज अगर मार्केट कैप पहले ही काफ़ी बढ़ चुकी है, बिलियंस में हो चुकी है या फिर टेन बिलियन फिफ्टी बिलियन, अगर वो बिलियंस में है तो फिर वो बिलियंस में ज़्यादा इतनी फिर अपनी मार्केट कैप को बढ़ा नहीं पाएगी, ठीक है। मतलब सौ से पाँच सौ होने में उसको टाइम लगेगा, लेकिन अगर उसकी मार्केट कैप मिलियन में होगी तो वो मिलियन से बिलियन जाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाएगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए कि सप्लाई का ध्यान रखो। दूसरी चीज़ कि वो जो कॉइन है वो इंस्टीट्यूशनल investors के पोर्टफोलियो में भी हो, वो चाहे कोई सा भी कॉइन हो, किसी भी कॉइन को आप सेलेक्ट कर सकते हो। तीसरी चीज़ कि उसकी जो मार्केट कैप है वो अभी कम है, मिलियंस में हो, और अगर बिलियन में भी हो तो एक दो बिलियन के अराउंड हो, ठीक है। नेक्स्ट, वो कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज हो, कंप्लीटली भी नहीं ना तो एक हद तक वो डिसेंट्रलाइज हो, बिकॉज कई बार क्या होता है कि आप ऐसे कॉइन्स को सेलेक्ट कर लेते हो जो कि काफी हद तक सेंट्रलाइज होते हैं, ठीक है। टॉप जो वॉलेट्स होते हैं उनमें ही मेजर होल्डिंग पड़ी होती है, अब आप किसी का भी नाम ले दो, ठीक है।
उसमें बेसिकली क्या होता है कि चांसेस होते हैं कि अगर वो वॉलेट्स अपना वॉलेट खाली करेंगे तो उस दिन वो काफ़ी बड़ा डंप कर जाएगा कॉइन, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि आप ऐसे कॉइन्स को सेलेक्ट करो जो कि कंप्लीटली डिसेंट्रलाइज हो। जैसे कल किसी ने आ, मुझे कमेंट करके बोला था कि भैया आप जिन वॉलेट्स के बारे में बात करो डॉज के केस में, कि आप जिन वॉलेट की बात करो वो दोनों तीनों वॉलेट एलॉन मस्क के ही हैं, ठीक है। अब ऐसा हमें तो नहीं पता ना उन भैया को पता होगा, किसी को नहीं पता कि वो वॉलेट किसके हैं, लेकिन मे भी ऐसा भी हो सकता है बिकॉज एक आदमी मल्टीपल वॉलेट बना सकता है। तो ये चीज़ का भी ध्यान रखो कि वो डिसेंट्रलाइज हो। अगली चीज़ कि वो प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोजेक्ट हो, वो ऐसे नहीं हवा वाला प्रोजेक्ट हो या फिर प्री सेल, ऐसे मतलब बहुत सारे कॉइन आते हैं जो कि रगपुल वाले कॉइन होते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखो कि प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोजेक्ट है, उसका ध्यान रखो। तो इस तरीके से आप इन चार पांच पॉइंट का अगर आप ध्यान रखोगे तो आप खुद अपनी इच्छा से भी या फिर अपनी रिसर्च के बेस पे भी एक अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग और लॉन्ग टर्म वाला कॉइन सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आपको चाहिए कि मैं आपको एक लिस्ट दूं जिसमें चंद कॉइन्स हो, वो चाहे टॉप फाइव हो टॉप टेन हो, तो इस वीडियो में आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करने हैं। अब देखो तीन चार कमेंट आते हैं तो फिर इच्छा नहीं होती कि यार देखो क्या कमेंट लोग पसंद ही नहीं है लोगों को ये टॉपिक, तो उस हिसाब से मूड घूम जाता है। तो ये चीज़ का जरूर से ध्यान रखना। अगर आपको चाहिए तो कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करना और इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है। आपका एक लाइक मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है अच्छा कंटेंट बनाने के लिए, ठीक है। और अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर वो लिंक काम ना कर रहे हो तो डायरेक्ट टेलीग्राम पे जाना, सर्च करना I M I M M, यहाँ पर ए एम वाला नहीं है, स्मॉल एम है, और फिर Samjha Do Bhaiya, स्पेस वगैरह कुछ नहीं है, ना ही अंडरस्कोर वगैरह, इस स्पेलिंग का जरूर से ध्यान रखना, स्कैमर वाले में ज्वाइन मत हो जाना। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल देन, जय हिंद जय भारत।